रेंबो सेवन चेनल की और से मदन गोपाल का सत्रेंगी और कुलकुल नमेशकार स्नोफोल, हेवी स्नोफोल में कनवर्ट हो चुका है तीन सिच्वेशन बताने वाला हूँ अभी भी आपने लाइव स्नोफोल एंजोई नहीं किया है तो आपको डेट भी बताऊंगा आ सकते हैं और बर्फ आपको अच्छी खासी मिलने वाली है लेकिन इसके समन्द में कई महतोपुन जानकरी देने वाला हूँ आप एकांत पसंद करते हो बीड़ बार से दूर, पर्मिट की कोई रिक्वार्मेंट नहीं चाहते बीना पर्मिट और ट्राफिक, जीरो ट्राफिक और इस परकार की वादियों का बर्मन करना चाहते हो तो ये लोकेशन आपके लिए बहुत उप्योगत है नमर डिस्क्रिप्शन में दिया गए है समपर कर सकते हैं रजिस्टर्ड गाइड है हिमाचल टूरिजम के राजकुमार जी के तो ये आज का एक फरवरी 2024 का सनोपोल जो पहले वाले दिखाए ये एक तारिक है अंतर दिखाने का प्रियास किया है कल जब श्टार्ट हुआ था और पहले जो आज वाला वीडियो है और ये अभी थोड़ा सनोपोल बंद हुआ है तीन सिच्वेशन में दिखा रहा हूँ डिटेल आगे बताऊंगा पूरे पहड है वो एक सपेदी की चादर में रजत रंग से रंजित हो गए हैं चांदी जैसे लगने लगए हैं यहां एक परसेंट भी बरफ नहीं थी पूरी की पूरी गाटी कुलो गाटी है बहुत सुन्दर नजर आ रही है तो आपको यदि आप यहां आना चाहते हैं सेंज वेली की बात कर रहा हूँ मनाली से पहले आता है और यहां एक लोकीशन है संगड जो अभी आपको मैं दिखाता हूँ उसकी पोटू तो देखकर आप दंग रह जाएंगी तो यहां भी अच्छा सनोफुल देखने को मिला है पूरी गाटी बरफ से आवरित हो चुकी है और यहां जो संगड के पास यह इस्तान है मनु टेमपल के पास तो आप भीडबार से दूर नो टाफिक एरिया चाहते हो शानती और सकून चाहते हो फ्रेस बरफ से खेलना चाहते हो लाइब सनोफुल देखना चाहते हो तो इससे बढ़िया कोई लोकेशन नहीं हो सकती है और यहां अच्छे अच्छे ट्रेक भी वन डे ट्रेक हाइक आप कर सकते हैं राजकुमार जी के साथ और इस परकार के यह नजारे हैं और भी सनोफुल होने वाला है तीन तारीक के आसपास अच्छा सनोफुल आपको देखने को मिल सकता है तो आप यहां आकर एंजोई कर सकते हैं खिलाल सनोफुल रुका हुआ है और वापी सनोफुल होने वाला है तो इस परकार के नजारे यदि आप अपनी आँखों से देखना चाहते हैं और लेटेस्ट अपडेट का में आगे स्क्रीन सोट लगा देता हूँ तो आप चैनल को सब्सक्राइब फॉलो जरूर कीजिएगा लाइक और अच्छा सकते हैं